दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं टोटल दो स्टॉक्स के बारे में। दोनों ही स्टॉक्स टाटा ग्रुप से रिलेटेड हैं, TATA MOTORS और टाटा पावर की मैं बात कर रहा हूं, जहां पर आज इन दोनों कंपनियों ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट की डेट को अनाउंस कर दिया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं TATA MOTORS के बारे में। आज के दिन इस शेयर्स के अंदर आपको दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन इस गिरावट के पीछे कोई बड़ी वजह नहीं है। आज के दिन मार्केट हमें ओवरऑल डाउन देखने को मिला है, उसके पीछे के कुछ इंपॉर्टेंट रीजन रहे जो कि हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन यहां पर बात कर रहे हैं TATA MOTORS की, तो TATA MOTORS के अंदर पर्टिकुलरली कोई ऐसी अनाउंसमेंट निकल कर नहीं आई है जिस कारण से आज के दिन आपको ये गिरावट देखने को मिल रही है। सिर्फ मार्केट का प्रेशर है, अदरवाइज TATA MOTORS के अंदर आज के दिन भी अगर आप वॉल्यूम बेस्ड काम और डिलीवरेबल बेस्ड काम देखेंगे तो काफ़ी अच्छा हमें देखने को मिला है। आज के दिन भी TATA MOTORS की तीस परसेंट क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। वहीं अगर हम TATA MOTORS की कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट को चेक करें तो आज के दिन कंपनी ने एक loss of share certificate declare किया है, साथ ही साथ कुछ इन्वेस्टर कॉन्फ्रेंस कॉल भी यहां पर कंपनी की तरफ से अपडेट करी गई है। लेकिन अगर आप बोर्ड मीटिंग सेशन में आएंगे तो यहां पर आप देख पाएंगे कि कंपनी ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट की डेट को अनाउंस कर दिया है। फर्स्ट टाइम हो रहा है जहां पर TATA MOTORS अपने फाइनेंशियल रिजल्ट को IT sector के फाइनेंशियल रिजल्ट के साथ में रिलीज करने वाली है, यानी कि बहुत जल्दी रिजल्ट हमें अनाउंस होते हुए देखने को मिलने वाले हैं। सत्ताईस जुलाई दो हज़ार बाईस के दिन हमें TATA MOTORS के फाइनेंशियल रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं और इस बार माना जा रहा है कि रिजल्ट काफ़ी अच्छे आने की उम्मीदें हैं, क्योंकि जिस प्रकार से कंपनी की डोमेस्टिक परफॉर्मेंस रही है उसी प्रकार से कंपनी की जो ग्लोबल परफॉर्मेंस रही है वो भी काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। इसी को देखते हुए मोतीलाल ओसवाल फर्म की तरफ से TATA MOTORS को लेकर बाय की रेटिंग दी गई है और चार सौ नब्बे रुपये के शॉर्ट टर्म टारगेट प्राइस यहाँ पर दिए गए हैं। वहीं एक्सपर्ट व्यू की माने तो यहाँ पर सिद्धार्थ वोरा की तरफ से TATA MOTORS और मदरसन वायरिंग को लेकर बाय की रेटिंग दी गई है। आज ही के दिन आई की आई रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पर सिद्धार्थ का मानना है कि TATA MOTORS के अंदर और मदरसन वायरिंग के अंदर काफ़ी अच्छी ऑर्डर बुक, एक एग्जिस्टिंग ऑर्डर बुक आपको आने वाले टाइम्स में देखने को मिल सकती है और साथ ही साथ TATA MOTORS आपको कुछ बेटर परफॉर्मेंस यहां पर बनाकर दे सकता है। आप देख सकते हैं Tata Motors on the other hand has a lot of tailwinds in terms of the commercial vehicle cycle doing well. The domestic SUV presence in passenger vehicle supporting really well on market shares gain and so volume outlooks as well. तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर TATA MOTORS के लिए आते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ जेएलआर के परफॉर्मेंस में भी TATA MOTORS के जो नंबर्स निकल कर आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हमें देखने को मिल रहे हैं। इसी के साथ क्वार्टर वन में हमें TATA MOTORS का जितना भी लॉस था वो भी पूरी तरीके से रिकवर होते हुए देखने को मिल सकता है। तो यदि आप TATA MOTORS के अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो सत्ताईस जुलाई दो हज़ार बाईस की तारीख को आप अपने पास नोट डाउन करके रख सकते हैं। जैसे ही रिजल्ट अनाउंस हो जाएंगे आपको Telegram Channel से और हमारे यूट्यूब चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में, जिसका नाम है टाटा पावर कंपनी लिमिटेड। आज के दिन इस शेयर्स के अंदर कोई बड़े मूवमेंट तो हमें देखने को नहीं मिले, लेकिन टाटा पावर के अंदर भी आज के दिन अगर आप देखेंगे तो वॉल्यूम बेस काम काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। एक करोड़ बयालीस लाख क्वांटिटी आज के दिन टाटा पावर के अंदर ट्रेड हुई है, जिसके सामने अट्ठाईस लाख क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है। टाटा पावर की बात करें तो टाटा पावर के अंदर भी कंपनी ने अपने फाइनेंशियल रिजल्ट की डेट अनाउंस कर दी है। 26 जुलाई 2022 के दिन हमें कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट अनाउंस होते हुए देखने को मिलेंगे। बहुत सारे यूट्यूबर्स यूट्यूब के ऊपर ये भी वीडियो डाल रहे हैं कि TATA MOTORS और टाटा पावर के अंदर आपको डिविडेंड बोनस जैसी अपडेट देखने को मिलने वाली है। फिलहाल कंपनी की तरफ से, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से डिविडेंड बोनस या फिर स्प्लिट को लेकर कोई अनाउंसमेंट नहीं करी गई है। तो रूमर्स से बचकर रहिए। टाटा पावर और TATA MOTORS अभी सिर्फ अपने फाइनेंशियल रिजल्ट डिक्लेयर करने वाली है। तो 26 जुलाई टाटा पावर का फाइनेंशियल रिजल्ट और 27 जुलाई TATA MOTORS का फाइनेंशियल रिजल्ट अनाउंस होने वाले हैं। तो यदि आपने इन दोनों कंपनियों के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं कंपनी के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के ऊपर, क्योंकि जैसे ही फाइनेंशियल रिजल्ट निकल कर आ जाएंगे आपको हमारे चैनल से अपडेट कर दिए जाएंगे। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा ताकि रिजल्ट अनाउंस होते ही सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। चलिए अब बात कर लेते हैं कि टाटा पावर और TATA MOTORS के अंदर जो ट्रेडिंग विंडो है वो किसके लिए क्लोज करी गई है। जो जितने भी TATA MOTORS और टाटा पावर के इंसाइडर्स हैं, जितने भी डेजिग्नेटेड पर्सन हैं, उनके लिए इंसाइडर ट्रेडिंग को पूरी तरीके से क्लोज कर दिया गया है और 26 जुलाई और 27 जुलाई के नेक्स्ट 48 आवर्स के बाद ही ये ट्रेडिंग विंडो को वापस ओपन किया जाएगा, जिससे यहाँ पर प्राइस को मैनिपुलेट नहीं किया जाए। तो अल्टीमेटली टाटा पावर और TATA MOTORS के अंदर अब आप अपनी पोजीशंस को for the short term purpose भी अगर, अगर आपने पोजीशंस बना रखी है तो यहाँ पर भी आप रिजल्ट तक का वेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।